दोस्तों सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को जिसका नाम है LEETCOACHING, और बेल आइकन वाला बटन दबाना मत भूलिएगा, क्योंकि आने वाले समय में हम इसी
दोस्तों क्या हाल चाल, मैं नवीन मुंजाल। भाई पहले तो बहुत बहुत thank you so much इतना सारा सपोर्ट करने के लिए। फेसबुक पे 8000 लोग जो हैं वो हमारे साथ जुड़ चुके हैं और ये टेलीग्राम जो कि हमने लॉकडाउन में बनाया था, इसमें टेलीग्राम में भाई जितने भी स्टूडेंट अभी तक हमारी आवाज को सुन रहे हैं, डिप्लोमा के फर्स्ट ईयर में है, सेकंड ईयर में है, डिप्लोमा के फाइनल ईयर में है, डिप्लोमा के बाद आपके पास क्या क्या ऑप्शन है, गवर्नमेंट जॉब, आप आगे की पढ़ाई, उसके सारे ऑप्शन हम इस चैनल पे आपके LEET coaching in GCC for diploma holder के लिए, ये ऊपर लिखा हुआ LEET coaching in GCC for polytechnic diploma student के लिए है ये, ठीक है। इसका मेन मोटो है कि डिप्लोमा के बाद अगर आप टॉप के गवर्नमेंट कॉलेज से बीटेक करना चाहते हैं तो कर सकते हैं। तो पहले तो मैं हाथ जोड़ के आप अपने सभी दोस्तों को बहुत बहुत धन्यवाद कहता हूं कि 1000 बच्चों ने टेलीग्राम पे जुड़ गए हैं। इंस्टाग्राम जो कि हमने लॉकडाउन में ही एक्टिवली ऑपरेट करना शुरू किया है, 941 लोग इसमें भी जुड़ गए हैं। और फेसबुक जो कि हमारा 2014 से चल रहा है, इसमें 8000 लोग जुड़ गए हैं। तो मेरे सारे विद्यार्थियों को बहुत प्यार, बहुत बहुत धन्यवाद, दिल से thank you है भाई। ओ भाइयों, ओ बहनों, दिल से धन्यवाद है भाई तुम्हारे बड़े भाई का, ठीक है। अब तुम्हारा बड़ा भाई भाई उन क्वेश्चंस पे वीडियो लेके आता है या ऑडियो सीरीज उन क्वेश्चंस पे लेके आता है जिन पे बच्चे बार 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 कमेंट करते हैं। तो आज का जो ये वीडियो है, आज 1 जुलाई है, 1 जुलाई को जो ये मैं video kind of audio series ही है, क्योंकि भाई बहुत सारे बच्चे तो ये जानना चाहते हैं कि मेरे कैमरे के सामने कब आऊंगा। भाई मेरे को कैमरे का फियर है थोड़ा सा, मैं कैमरे के सामने भी आ जाऊंगा, कोई टेंशन वाली बात नहीं है। मेरी आवाज सुन लो अभी तो, आवाज सुन लो अभी तो, कुछ मार्क बनाएंगे कि इस मार्क के बाद कैमरे के सामने आ जाएंगे। मैंने लिखा था 200 को लोग कमेंट कर देंगे तो लाइव आ जाएंगे, 200 कमेंट आए नहीं, लाइव आए नहीं। <laughs> ठीक है, 100 कमेंट आए थे, उसमें एक वीडियो बनाई थी, उसमें मैंने कहा 200 लोग अगर कमेंट कर देंगे तो लाइव आ जाएंगे, पर 200 लोगों ने कमेंट नहीं करे। और कमेंट में क्या करना होता है, जय माता दी, जय हिंद, वंदे मातरम, है ना, जोर से बोलो, जोर से बोलो जय माता दी। ये मैं लिखता हूं, आप लोगों से भी रिक्वेस्ट करता हूं कि आप लोग लिख दे। बाकी कोई भाई यहाँ पे कोई धर्मवादी नहीं है, सारे बच्चे एक समान है। कोई भी, मैं माता दी करता हूं, मैं तो यार ये भी कहता हूं कि सुबह सुबह उठ के मैं अपने माता पिता को चरण स्पर्श करता हूं, तो मैं कहता हूं कि आप भी करो। अब मैं फटाफट से भाई ऑलरेडी अगर मैं देखूं तो मैं आपके कितने मिनट ले चुका हूं, 2 मिनट ले चुका हूं, कीमती 2 मिनट मैं ऑलरेडी ले चुका हूं, उसके लिए क्षमा चाहता हूं। और सपोर्ट करने के लिए तहे दिल से धन्यवाद दोस्तों। आज का जो हमारा वीडियो है वो है HBTU UP के भाइयों के लिए वीडियो है भाई, HBTU के लिए वीडियो है। HBTU का क्या मैटर है, क्या दिक्कत है, वो मैं आपको एक बार जरूर बताना चाहता हूं दोस्तों, ठीक है। उसकी बात जरूर आपके सामने रखना चाहता हूं एक बार। मैं अगर HBTU का मैंने प्रोस्पेक्टस खोलता हूं तो ये मैंने डिस्कस की थी लाइनें, आपको पता नहीं याद होगा कि नहीं याद होगा, ये मैंने लाइनें डिस्कस की थी दोस्तों, ठीक है। यहाँ पे ये तीसरा नंबर लाइन, ये यहां से तीसरे नंबर की लाइन से देखिए आप, जो कि मैंने डिस्कस की थी, ठीक है। यहाँ पे admission of the BTech program through lateral entry for diploma holder candidate is allowed directly in second year. This admission shall be based on merit of the candidate in the national level entrance examination conducted by the university. कि यूनिवर्सिटी लीट का पेपर लेगी, पर वो नेशनल लेवल का कोई उनको कोई गाइडलाइन नहीं मिली है। मेरी 3 दिन से पिछले बात चल रही थी, तो आज मेरी जो बात है dean academic doctor Sunil Kumar, जो कि सिविल डिपार्टमेंट के प्रोफेसर हैं, HBTU में हैं, उनसे बात हुई है। उनसे बात होने से ये पता लगा है कि गवर्नमेंट ने उनको कोई गाइडलाइन नहीं दी है किसी भी तरह की। अब जब गवर्नमेंट ने गाइडलाइन नहीं दी है दोस्तों, ठीक है, गवर्नमेंट ने गाइडलाइन नहीं दी है तो एग्जाम किस बेसिस पे लेंगे? अच्छा, 2019 में प्रोस्पेक्टस में था, इसका मतलब ना तो 2019 में लेटरल एंट्री हुआ है, ना जब से यूनिवर्सिटी बनी है उन्होंने लेटरल एंट्री नहीं लिया है। उन्होंने बीटेक का एडमिशन वो कैसे लेते हैं, जेईई मेन के एग्जाम जो कि सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा एग्जाम होता है उसके भी पे ले लेते हैं, नेशनल लेवल का एग्जाम हो गया ना जेईई मेंस। ऐसे ही एमटेक में गेट हो गया नेशनल लेवल का एग्जाम, ऐसे ही तुम्हारा जो एमसीए के लिए लेते हैं निमसेट हो गया है ना, एमबीए के लिए भी वो नेशनल लेवल का एग्जाम ले लेते हैं। तो सारे नेशनल लेवल के एग्जाम से वो एडमिशन कोर्सेज में ले लेते हैं। दिक्कत क्या, बीटेक लेटरल एंट्री के लिए नेशनल लेवल एग्जाम नहीं है, ठीक है। तो जो डिप्लोमा वाले मेरे दोस्त, मैं आज इस वीडियो के जरिए से आपको कहना चाहता हूं कि आप लोगों के लिए भी कोई पॉलिसी होनी चाहिए नेशनल लेवल एग्जाम का। आप लोगों के लिए पूरे इंडिया के, पूरे भारत देश के जो डिप्लोमा के स्टूडेंट हैं उनके लिए भी एक नेशनल लेवल एग्जाम होना चाहिए, जिसमें सभी यूनिवर्सिटी अपना कुछ कुछ परसेंटेज तो उस नेशनल लेवल एग्जाम से ले ले, और बाकी अब क्या हो रहा है, बच्चे पंजाब के भर रहे हैं, हरियाणा का भर रहे हैं, हरियाणा कह रहा मैं परसेंटेज के बेस पे लूंगा, पंजाब कह रहा है कि मैं पेपर लूंगा, है यूपी कह रहा है मैं पेपर लूंगा, यूपीडीयू का पेपर 2 अगस्त को, MMMMUT कह रहा है मैं पेपर लूंगा। तो बच्चे इतने सारे फॉर्म भरेंगे क्या? अब बच्चे इतने सारे फॉर्म भरेंगे तो दिमाग की दही होएगी भाई। दोस्तों, मैं आप सारे दोस्तों से, मेरे दोस्तों से कहता हूं कि भाई नीचे इस वीडियो में कम से कम बस ये लिख दो sir I am with you, national level exam होना चाहिए, नेशनल लेवल एग्जाम होना चाहिए, I am with you. भाई अगर नेशनल लेवल एग्जाम होता तो HBTU में भी एडमिशन मिल जाता ना। ऐसे कितने सारे, इवन IIIT में भी मेरी बात हुई थी, तो IIIT में भी अगर तुम्हारा नेशनल लेवल एग्जाम होता तो तुम्हें डायरेक्ट एंट्री मिल जाती। भाई मैं आप सब बच्चों से ये दरख्वास्त करता हूं, ये रिक्वेस्ट करता हूं कि नीचे लिखो I am with you sir, I am with you, national level exam होना चाहिए। मैं और ज्यादा से ज्यादा बच्चे उस टेलीग्राम चैनल पे जुड़ जाओ भाई। जितने ज्यादा बच्चे, ये जो चैनल मैं आपको दिखा रहा था, जितने ज्यादा बच्चे जुड़ेंगे उतनी ज्यादा एक्टिविटी हम कर पाएंगे। एक्टिविटी भी क्या है, बस जितने भी डिप्लोमा के बच्चे हैं, लीट का एक नेशनल एग्जाम होना चाहिए। नेशनल मतलब पूरे भारत देश के जितने डिप्लोमा के बालक हैं उस एग्जाम को भर पाए। लेकिन ऐसा नहीं हो रहा है डिप्लोमा वाले भाइयों के साथ। उनके साथ क्या हो रहा है भैया, हर स्टेट का अपना अपना एग्जाम है। अब मैं अगर इसकी <clears throat> आपको मैं HBTU Kanpur का बहुत सारे बच्चे पूछ रहे थे फॉर्म कब आएगा, क्या मैटर है, तो मैं आपको अपडेट दे रहा हूं दोस्तों, इसका फॉर्म नहीं आएगा, इसका फॉर्म नहीं आएगा, ठीक है। तो अपडेट ये है दोस्तों, अगर फॉर्म नहीं आएगा तो हमें करना क्या है सर? आपको कुछ नहीं करना बेटे, मतलब आपके पास जो ऑप्शन अभी हैं फिलहाल तो आप अपने उन ऑप्शनों पे चलो, और थोड़ा सा साथ अगर आप हमें दे सकते हो, अपने जूनियर बैच के लिए दे सकते हो, तो हम एक अभियान गवर्नमेंट, सेंट्रल गवर्नमेंट तक पहुंचा सकते हैं कि डिप्लोमा वाले बालकों के साथ ऐसा क्यों अत्याचार किया जा रहा है। जब +2 के बाद बीटेक करने के लिए सेंट्रल एग्जाम हो जाता है, डिप्लोमा के बाद बीटेक करने के लिए कोई सेंट्रल एग्जाम क्यों नहीं है? सभी स्टेट अपना अपना डिप्लोमा का एग्जाम लेती हैं। इवन स्टेट के अंदर भी अगर 3-4 यूनिवर्सिटी है तो 3-4 यूनिवर्सिटी अपना अलग अलग एग्जाम लेंगी। ये काहे की मतलब इंसाफ है भाई? इतने सारे डिप्लोमा का बच्चों का बैकग्राउंड वैसे बहुत ठीक नहीं होता, हम क्यों नहीं कर रहे डिप्लोमा वाले भाई? मेरे भाई जितने भी मेरे डिप्लोमा वाले भाई है ना भाई, एक तो नीचे जोर से बोलो जय माता दी लिख देना, और नीचे लिख देना I am with you sir. भाई 200 बालकों ने लिख दिया ना, मैं यकीन करता हूं मैं दिन रात एक कर दूं, पर मैं ये वाला आपका साथ है ना, आपकी आवाज बिल्कुल ऊपर तक लेके जाऊंगा। ये मेरा वादा है आपसे दोस्तों। मैं कोई मंत्री नहीं हूं, मैं तो एक आम टीचर हूं। अगर बच्चों का साथ मेरे साथ रहता है तो मैं आपकी बात को ऊपर तक लेके जाऊंगा दोस्तों, ताकि एक एग्जाम हो लीट का, उसमें जितने भी बढ़िया से बढ़िया बालक हो वो अपना उस लीट के एग्जाम को क्रैक करने के बाद भैया जो टॉप की यूनिवर्सिटी है उनको परसेंटेज बेस पे उनका जाके फॉर्म भर दो आगे। अब ये कैसे लेंगे जेईई मेंस का, इनका फॉर्म भरना पड़ेगा। जैसे मैं यहाँ पे क्लिक करता हूं, मैंने यहाँ पे एडमिशन 2020-21 निकल चुका है HBTU में, BTECH एडमिशन के लिए इन्होंने नोटिस निकाल दिया, वो नोटिस दिखाता हूं मैं आपको, वो नोटिस है ये रहा, ये नोटिस आपको दिख रहा होगा। मैंने एडमिशन पे जैसे क्लिक करा, ये नोटिस है भाई, एडमिशन नोटिस क्या है, admission of BTech programme HBTU Kanpur of session 2021। Admission the various BTech program of the university will be made through JEE Main.
ठीक है। Eligible candidate are required to register online. अभी क्या है, वो ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन करेंगे। ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन के लिए अभी वेबसाइट पे इनका लिंक आएगा, रजिस्ट्रेशन कैसे करना उनकी गाइडलाइन आएंगी, ऐसा नहीं है। उसके बाद आपको आपकी जितने जितने लोगों ने किया होगा उसकी जितनी ज्यादा बढ़िया रैंक होगी वो अप्लाई कर देगा। पेपर कितने दिए मेन, उसने पेपर दिया एक, उसके बाद जोन से स्टेट का जो क्राइटेरिया कि भैया हमें अपने स्टेट में 85% रखने हैं, 15% आउटसाइड, वो रख लो। और यूपी का क्या है, यूपी में यहां पे देखो चौथा पॉइंट देखो, यूपी गवर्नमेंट रूल और regulation regarding the reservation will be follow. मतलब क्या दिक्कत क्या है, वो कह रहे हैं कि फॉलो हो जाएगा भाई, जो यूपी में 100% यूपी वाले होते हैं वो ठीक है। यहाँ पे एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया लिखा हो +2 बेस यूपी बोर्ड होना चाहिए या किसी और से हो, लेकिन आपका डोमिसाइल यूपी का होना चाहिए, क्योंकि थर्ड पॉइंट लिखा हो admission are open candidate with UP domicile only, कि मतलब ये यूनिवर्सिटी बनने के बाद सेंट्रल लेने के बाद भी यूपी के 99% जो टॉपर बच्चे होंगे वो HBTU में एडमिशन लेंगे। HBTU कानपुर यूपी का बेस्ट कॉलेज है अकॉर्डिंग टू मी। उसके बाद हमारे पास ऑप्शन नहीं है, हमारे पास ऑप्शन नहीं है तो हम KNIT की तरफ जाएंगे, हमारे पास ऑप्शन नहीं है तो हम IT Lucknow की तरफ जाएंगे, BIT Jhansi की तरफ जाएंगे। यूपी में और जो बाकी सरकारी कॉलेज है उनके बारे में ऑलरेडी मैंने बताया हुआ है, पर उनकी कट ऑफ के बारे में मेरे को बताना है, मैंने आपको बताया था कि मैं बताऊंगा। अब कई बच्चों को तो ये डाउट है कि HBTU होगा, भाई मैं इस वीडियो में ये बोल रहा हूं HBTU Kanpur LEET lateral entry 2020-21 में तो नहीं लेगा। आने वाले टाइम में कोई गवर्नमेंट की तरफ से HBTU Kanpur को कोई गाइडलाइन मिल जाती है कि किस तरीके से नेशनल लेवल एग्जाम होगा, उसके बाद वो हो जाए तो पता नहीं, लेकिन 2016 से यूनिवर्सिटी बनी थी, तब से लेटरल एंट्री के एडमिशन इसमें नहीं हुए हैं। और उनके जो डीन एकेडमिक ने यह बात मानी है कि ये जो इसमें यहां पे लिखा हुआ है, इवन यहां पे 4.2 में भी लिखा हुआ है direct admission of second year. अगर मैं इसको जूम करता हूं तो आपको और अच्छे से दिखाई देगा स्क्रीन पे। इसको थोड़ा सा ऊपर कर देता हूं मैं आपके लिए, ठीक है दोस्तों। आपको अगर मैं इसको थोड़ा सा ऊपर कर दूं तो आपको अभी ध्यान, आप स्क्रीन पे अच्छे से दिखाई दे रहा होगा। Candidate of the UP domicile who have pass 3 or 4 year diploma with a minimum 60% marks without grace from the institute recognized by the UP Board of Technical Education or equivalent in the relevant branch of engineering or technology as the one in which he she intend to take the admission of BTech program shall be eligible. भाई एलिजिबल तो सारे बालक हैं, इवन बीएससी वाले भी लिख रखे हैं, जो अवेलेबिलिटी सीट होंगी वो सीटें भी हैं, लेकिन क्या उनके पास कोई गाइडलाइन नहीं है। उनके पास गाइडलाइन क्या नहीं है कि वो पेपर कैसे लें। यहाँ पे जो पॉइंट था ना, यहाँ पे जो गवर्नमेंट की जो गाइडलाइन थी, यहाँ जो ये national level entrance exam conducted by the university, ये किस तरीके से कंडक्ट कराया जाए। HBTU Kanpur ने अपनी तरफ से ये बात गवर्नमेंट को लिख रखी है, लेकिन गवर्नमेंट की तरफ से कोई रिप्लाई नहीं आया। अब बच्चों को तो HBTU से हाथ धोना पड़ रहा है ना।
दिक्कत ये नहीं है दोस्तों, मैं दिक्कत आपको ये बताना चाह रहा हूं कि अगर आप लोग चाहते हो आने वाले समय में ये तरह तरह के जो मैं मतलब मेरे को मैं अगर अपडेट देने लगता हूं तो आप मेरे पिछले वीडियोस में या मैं इसमें आई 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 ऊपर ऊपर आएगा, ऊपर आई बटन, मैं आई बटन पे वीडियो डाल दूंगा, उसमें मैंने latest update of the latest LEET, उसमें 10-10 लीट, 12-12 स्टेट की लीट, 15-15 ऑल ओवर इंडिया में 22 लीट में आप दे सकते हो। अगर मैं north east sister seven sister की तरफ जाऊं, अगर मैं CUSAT, अगर मैं किटी, ओजी, झारखंड, बिहार, पंजाब, हरियाणा, जम्मू और तुम्हारा उत्तराखंड और तुम्हारा हिमाचल प्रदेश और आपका पीयू स्लाइड, पता नहीं कितने लीट हैं जो हरियाणा, हरियाणा कैसे भूल गए, मैं हरियाणा का हूं भाई। भाई आप सारे दोस्तों से HBTU Kanpur की तो मैं यही अपडेट दे रहा हूं कि 2020-21 में लीट में एडमिशन नहीं होंगे दोस्तों। तो जो आप तैयारी कर रहे थे फिलहाल UPTU की, MMM की, उसकी तैयारी दबा के करो भाई, उसमें पूरी मेहनत करो भाई। उसमें क्या इंपॉर्टेंट है क्या इंपॉर्टेंट नहीं है, मैं जल्दी वीडियो बना दूंगा। और डेट आपकी मेरे को नहीं लगता कि दोबारा पोस्टपोन होगी, कई पोस्टपोन हुई है जो डेट है उसके ऊपर अभी वीडियो आएगा। आज का दिन है तो कल आ जाएगा या आज रात को इसका भी वीडियो बना देंगे। आज अभी सुबह 9 बजे हुए हैं, ये वीडियो हो सकता है मैं शाम तक अपडेट करूं क्योंकि मुझे काम है, मुझे जाना है कहीं। बस आप सारे दोस्तों से मैं कह रहा हूं कि अगर आप सारे दोस्त चाहते हैं कि आप लोगों का भी सेंट्रल एग्जाम होना चाहिए, क्योंकि ये बहुत अच्छा कॉलेज था भाई HBTU Kanpur, इसका मतलब यूपी का ब्रांड है ये, यूपी का बेस्ट कॉलेज है ये। अब गवर्नमेंट को भी थोड़ा सोचना चाहिए ना, डिप्लोमा वाले बच्चों ने ऐसा क्या गंदे कर्म करती है क्या? और डिप्लोमा वाले भाइयों ने क्या डिप्लोमा लेके गलती कर दी क्या? उनको क्या आगे हायर एजुकेशन अपनी बढ़िया कॉलेज से करने का हक नहीं है क्या? बिल्कुल है दोस्तों। मैं बीइंग ए टीचर पूरे दिल से पूरे जान से आप लोगों के साथ हूं। नीचे आप लिख देना I am with you sir और जय माता दी लिख देना दोस्तों। लड़के हो या लड़कियां हो, मेरी आवाज को अगर सुन रहे हो तो मेरे इस अभियान में जरूर आना भाई। ये वीडियो बनाना तो मैं एक पोस्ट कर सकता था, मैंने इसमें अपने चैनल पे लिखा, यहाँ पे मैं यहाँ पे पोस्ट कर देता कि भैया HBTU lateral entry नहीं लेगा, लेकिन मैंने ऐसा नहीं किया। मैं आप लोगों के हित की थोड़ी सी सोच रहा हूं, थोड़ा दूरदर्शिता को देखते हुए मैं ये कर रहा हूं। I am not a YouTuber भाई, मेरे से बहुत सारी गलतियां भी होती होंगी, लोगों का कुछ कुछ होता होगा, लेकिन मैं आपसे दिल से बात करता हूं, दिल से कनेक्ट करता हूं। और मैं अपने सारे बच्चों को जाते जाते ये जरूर बोलता हूं और दोबारा बोलूंगा, सुबह उठ के माता पिता के चरण स्पर्श किया करो। किसी भी तरह का आर्ग्यूमेंट अपने माता पिता से नहीं करना है दोस्तों।
और दोनों हाथ जोड़ के सुबह सुबह भगवान से शक्ति मांगनी है। कैसे मांगनी है? ये दो लाइन बोल के, इतनी शक्ति हमें देना दाता, इतनी शक्ति हमें देना दाता, मन का विश्वास कमजोर ना हो, हम चले नेक रास्ते पे हंसते, भूल कर भी कोई भूल ना हो, भूल कर भी कोई भूल ना हो। जय हिंद, जय Bharat, love you all, God bless you all, take care दोस्तों। मैं जल्दी अगली वीडियो लेके आपके सामने आऊंगा। Thank you so much listening my voice, love you all.